हेलो बच्चों, बात करते हैं एक और नए क्वेश्चन की। NEET 2020 में पूछा गया था ये, which is incorrect about gymnosperm. Gymnosperms के बारे में कौन सा स्टेटमेंट गलत है? पहला दिया था their seeds are not covered, ये बिल्कुल सही है। अगर आप देखेंगे जिम्नोस्पर्म में पेज नंबर 38 पे लिखा हुआ है gymnosperm, gymno means naked and sperma मतलब सीड, मतलब इनकी सीड्स कवर्ड नहीं होती है, ये तो सही है। दे आर हेट्रोस्पोरस, ये हेट्रोस्पोरस होते हैं, ये भी बिल्कुल सही है, ये भी एनसीईआरटी में लिखा हुआ है यहाँ पर कि ये किस तरह के हैं। अगर आप यहाँ पढ़ेंगे पैराग्राफ तो जिम्नोस्पर्म्स कैसे हैं, हेट्रोस्पोरस, लाइन देख सकते हैं आप, ठीक है। नेक्स्ट बोला है male and female gametophyte are free living, इनके मेल और फीमेल गैमेटोफाइट फ्री लिविंग होते हैं, ये बिल्कुल गलत है। अगर आप यहाँ पर देखेंगे line, unlike bryophytes and pteridophytes, in gymnosperms the male and female gametophyte do not have independent free living existence, ठीक है, 2020 में ये लाइन पूछी गई थी। और लास्ट बोला है most of them have narrow leaves with thick cuticle, ये भी सही है, इनमें नैरो लीव्स होती है विद थिक क्यूटिकल, यहाँ पर आप देख सकते हैं निडल लाइक नैरो लीव्स। तो इस तरह इसका आंसर हो जाएगा क्या बेटा, थर्ड, यहाँ पे ये गलत है, इनकरेक्ट है, ठीक है। इस तरह के और क्वेश्चंस मैं इंस्टाग्राम एंड यूट्यूब पे शेयर कर रही हूँ, आप उसको जरूर देखिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। Thank you so much.